हरियों बंद्वों देमियों सजनों आज बहुत ही मर्माहत होकर और यह भी से आपके देश के समाज के सामने रख रहा हूँ हरियों सभी सनातन धर्म प्रेमियों का स्वागत है मित्रों आज इस वीडियों में हम सुनेंगे अंतर राष्ट्रिय पहलवान एवं भाजपा के गाड़े करता राकेश शियंजी को उन्होंने पूज्य संस्री आशारांग जी बापू के बारे में जो कहा है उसका परचार प्रसार करना ये भी एक सनातन संस्कुती की सेवा होगी अतो आपसे विनम्रता पुर्वक निविधन करता हूँ के आप इस वीडियो को अंतर तक पूरा देख कर पूरा सुन कर फिर इस वीडियो को खूब शेयर भी जरूर करना धन्यवाद हरियों हरियों बंद्वों देवियों सजनों आज बहुत ही मर्माहत होकर और ये भी से आपके देश के समाज के सामने रख रहा हूँ बंद्वों मैं सभी जिम्मेदार लोगों से निविधन करना चाहता हूँ हमारी बात को गंभीरता से ले आज देश के एक महान संथ आसा राम जी बाठो जो सौप्रत्सत निर्दोस होते हुए केवल बिदेशी साजिस, साजिस में सामिल, मीडिया और कुछ राहनीतिक दलों के लोग इनके साजिस के सिकार हो करके और आठ साल से अपनी बेगुनाही की सजा भुगत रहे हैं और संतों का सताया जाना ये प्रकृत बरदास्त नहीं करती हैं आज प्रकृत में जो उथल पुथल दिख रहा है यह केवल मेरा मानना है कि ऐसे एक आत्म ज्यानी है, महापुरु संत कि जिन्होंने देश को विश्वगुरु बनाने के लिए, देश के धर्म, संस्कृती, समाज की रच्छा के लिए, इनको एक जुट करने के लिए, इनके उत्थान के लिए, पूरा जीवन अपना खपा दिया जिनके दर्सन मात्र से ही, लाखो लोग वैसन से मुक्त हुए, किसी का सराब छुटा, किसी का सिग्रेट छुटा, किसी का मीट छुटा बहुत सारी बुराईयों से लोग दूर हुए और लगातार होते जा रहे थे और ऐसे संतको, ऐसे समय में, कि जिसने जो कुछ देश में आज अच्छाई दिख रही है सब के बारे में भुषवाणी की थी, सारी भुषवाणी सब सामने आती जा रही है और इसके बाद भी, क्या कारण है, कि एक लड़की के मात्र आरूप लगा देने पर अरूप क्या है, कि केवल छेड च्छाड नाबालिक लड़की के साथ इसका अगर ये साबित हो जाए, तो इस पर अधिक्तम तीन साल की सजा होती है लेकिन वह लड़की बालिक है, उस समय भी बालिक थी, इसका प्रमाण आज तक कोट सग्यान नहीं ले रहा है ये बहुत ही दुखत घटना है, और चूकि आज मीडिया का जुग है, मीडिया से कोई पंगा नहीं लेना चाहता इसनाते कोई इस कटूज सत्य पर खुल कर बोल नहीं पा रहा है आने वाले समय में क्या, मीडिया ही देश चलाएगी, मीडिया के कहने के हिसाब से राजन्यता निड़े लेंगे देश के बारे में हम उनसे भी कहेंगे कि सजग हो जाईए, सबकी एक सीमा होती है और सबके लिए लच्छमन रेखा होना चाहिए जो लड़की, भालिक लड़की नाभालिक बनकर आरोप लगाई, उसे भी अपनी गलती का एसास हुआ, वो बार बार कोट में जाकर के दस्तक दी कि हम अपना बयान वापस लेना चाहते हैं लिंक कोट ने उसको नहीं माना, वहीं दूसरी तरफ, एक और कि अबल आप इतना ही समझिए, कि एक और संत को, जिनका वीडियो वैरेल हुआ, सब कुछ हुआ, लड़की के साथ मसाज कराते हुए, नगन चित्रत जिनके वो हुए, मैं उस पर भी नहीं कुछ कहता, क्योंकि लेकिन उस लड़की के खिलाफे फायार हुई, और वह तथाकतित संत, आज खोल करके, मंचों पर भासड दे रहे हैं, टीवी पर विचार व्यक्त कर रहे हैं, ये आखिर क्या कारण है, बंदूओं संतासारां पापुजी के पाँच करोड से अधिक सिस्षी समय देश और भी देश में हैं, ये जो आठ साल का समय बीता है, इस आठ साल में पूरा देश पता नहीं कितना उपर गया होता, इसकी कलपना नहीं की जा सकती हैं, बंदूओं एक निर्दो संत आठ साल से जेल में बंद हैं, और इक कोड आज तक उनकी केस को नंबर पर नहीं लगा पा रही है, क्या कारने की जब नंबर आता है तो कहते हैं दो महीने बाद, तीन महीने बाद की तारीक डाल देते हैं, और वहीं पर एक पत्रकार पकड़ा जाता है, खड़े उसकी जमानत हो जाती है, सलमान खान के लिए एक कोड सजा करती है, दूसरी कोड तत्काल उनको जमानत देती है, आसारम बापुजी को सजा देने वाले जज को परमोसन दिया जाता है, और सलमान खान को दोसी ठहराय जाने वाले जज़ का ट्रास्फर कर दिया जाता है बंदों बहुत दुर्भाग यह देश का मैं राकेश सिंग पहलवान देश का जिम्मेदार नागरी कूँ भारती जन्ता पार्टी का कारी करता हूँ हमने देश और समाज के लिए रेलवे की अपनी अच्छी नौकरी छोड़ी मैं अंतराश्टी पहलवान रहा हूँ लेकिन यह पीड़ा देखी नहीं जा रही है मैं सबसे कहना चाहता हूँ कि अभी भी समझ जाएए क्योंकि संतकी आह बहुत बुरी होती है संतका वाह लीजिए संतका असिरवाद लीजिए संतके आह जब लगती है तो प्रकृत में भुचाल आ जाता है और ये परिस्थितिक कंट्रोल के बाहर हो जाती है इस बात को समझने की आवशकता है मेरा सबसी देश के सभी जिम्हदार लोगों से हाद जोड़ करके प्रार्थना है निवेदन है कि संतासा रमबापू के बारे में सकारात्मक सोच रखते हुए उस पर निड़े लिया जाना चाहिए उनको ततकाल रिहा किया जाना चाहिए एक लड़की के आरोप पर उनको जेल भेजा गया है लाखो लड़कियां रो रो करके रो जांसू भारी है उनकी भी आह लगेगी हमारा सभी जिम्मदार लोगों से आग रहे है कि संतासा रमबापू को निर्दोस रिहा कराने में आप मदद करें बहुत बहुत धन्यवाद